धैर ये एक ऐसी चीज है अगर आपके पास है तो दुनिया में कोई ऐसी ताकत नहीं जो आपको हरा दे अक्सर लोग धैर ये ना रखने की वजह से हार जाते अगर आप सोचते हैं कि हार मान लेने से आप जीवन में आने वाली परिसानियों से बच जाएंगे तो ऐसा कभी नहीं हो सकते क्योंकि परिसानी जीत का दूसरा पहलू है और इससे बचा नहीं जा सकता बलकि इसका सामना करके जीत हासिल किया जा सकता है सच्चाई और इमानदारी से जीती गई लड़ाई हमेशा सुकून देती है जबकि धोखे से जीती गई लड़ाई हमेशा दुख और हतासा का कारण होता है अगर आप असली खुसी की तलास कर रहे हैं तो आप लोगों को सफल बनाने में उनकी मदद कीजी आप कभी भी किसी को धोखा देकर आगे बढ़ने में अपनी बहादूरी मत दिखाई बलकि लोगों को सफल बनाकर बहादूर बनिये अगर आप जीवन में हारने के बाद एक नई शुरुआत करना चाते हैं तो आपको अपनी अंदुरूनी ताकत को जगाना होगा और खुद में विश्वास रखते हुए आगे बढ़ना होगा सफलता हमेशा लोगों के काम करने की छमता में चुपी होती इसलिए आपको अपनी काम पूरी छमता के साथ करना चाहीं ताकि आप जीवन में सफलता हासिल कर सके डर के साथ सफल होना मुस्किल नामुम्किन है क्योंकि डर हमेशा आपको अपनी छमता के अनुसार काम करने से रोकता है इसलिए आप खुद को डर से दूर रखे और जीवन में सफल बने स्रीकृष्ण कहते हैं जब कोई आपकी परसंसा करें तो आप खुश होने के साथ साथ और बैतर परदर्शन करने के लिए तयार रहना वरना जो आज परसंसा कर रहे हैं वो कल आपकी बुराई करने के लिए तयार रहेंगे जो हार जाते हैं वो हमेशा एक के बाद दूसरा नया काम करने के लिए तयार होते हैं सायद वो ये नहीं जानते कि बार बार नया काम शुरू करने से लोग सफल नहीं होते बलकि हर काम को अलग ढंग से करके सफल होते इस धर्ती पर हड़ किसी को अच्छे दिन गिनकर मिले हुए है इसलिए आप अपने मिले हुए अच्छे दिन को जीवन में सफल होने के लिए खर्च करें ना कि दुखी और निरास होने में खुद को आप इतना मजबूत बना लेजिए कि आपके सामने आने वाले समस्याएं कमजोर हो जाए और आप उन्हें हरा कर अपने सपने को पूरा कर ले जब कोई आपके अलोजना करे तो आप उसे धन्यवाद दे क्योंकि यही वो आदमी है जो आपको अरधिक बहतर बनाने में आपकी मदद करता है लोग बहुत अधिक काम करने से उतना सफल नहीं होते जितना वो एक काम को अधिक बहतर ढंग से करने से होते है यदि आप सफल होने के लिए प्रयास कर रहे हैं तो आपको सिकायत ना करने का संकल्प लेना होगा क्योंकि सिकायत करने वाले कभी सफल नहीं होते यदि आप किसी लक्षी को पानी के लिए आगे बढ़ रहे हैं तो लोग आपसे बार-बार कह रहे हैं आपसे ये नहीं होगा और आपको इससे कोई फर्क नहीं परने वाला जब तक आप खुद से ना बोले कि आपसे ये नहीं होगा यदि आप जीवन में एक बड़ी सफलता हासिल करना चाहते हैं तो आपको हमेशा इस बात पर विश्वास बनाए रखना होगा कि आपको तब तक कोई नहीं हरा सकता जब तक आप खुद नहीं हारना चाहेंगे हारे हुए आदमी को दया और करुणा की आवस्सक्ता नहीं होती बलकि उसे अच्छे सलहा की आवस्सक्ता होती है क्योंकि आप कभी भी हारे हुए आदमी के लिए दया और करुणा की भावना ना रखे उसे अच्छा सलहा दे अगर आपका वक्त खराब चल रहा है, तो आपको दुखी और निरास होने के बजाए, इस बात पर ध्यान देना चाहिए, कि आपका वक्त अच्छा कैसे होगा, और आपको इसके लिए क्या-क्या करना होगा, तन का हारा आदमी आज नहीं तो कल जीत जाएगा, पर मन का हारा कभी नहीं जीत समता, इसलिए अपने मन को इतना मजबूत बनाईए, कि लाख मुसिवतों के बाद भी डट कर खड़ा रह सके, स्री किष्ण कहते हैं, दूसरों को समझने की कोसिस करेंगे, तो आप कभी भी नहीं समझ पाएगे, यदि खुद को समझने की कोसिस करते हैं, तो आप खुद को और दूसरों को भी आसानी से समझ सकते हैं, इसलिए दूसरों को समझने से अच्छा है, खुद को समझा जाएं, गरीब उसे नहीं कहते हैं, जिसके पास पैसा नहीं होता, गरीब तो उसे कहते हैं, जिसके पास अच्छी विचार और वहवार नहीं होते ह अगर आप अमीर बनना चाहते तो आप अपने विचारों और बहवारों पर ध्यान दीजी आपको ये सोच कर दुखी नहीं होना चाहिए कि आप अकेले हैं क्योंकि जब आप पैदा हो रहे थे तब आपको ये नहीं पता था कि दुनिया विरान है या लोगों से भरा पड़ा है यदि आप शाहते हैं आपका वक्ट अच्छा हो तो आप इस बात की सिकायत कभी ना कीजी कि आपका वक्ट खराब है क्योंकि बुरे वक्ट से ही आपके अच्छी वक्त का जन्म होता है आपको ये सोच कर निराष्ट नहीं होना चाहिए कि कोई आपको त्याग धिया दे क्योंकि जिस दिन आप उचाएं तक पहुंच जाएंगे लोग आपको देख कर पच्टाएंगे स्रीकिष्ण कहते हैं कि यदि आप पूरी लगन के साथ काम करते हैं तो आपको फल की चिंता करने की अवश्चता नहीं है क्योंकि आपके फल की चिंता उपर वाला कर रहा है वो जो देगा अच्छा देगा यदि आप मैदान में उतर चुके हैं तो आपको तब तक लड़ना है जब तक आप जीत नहीं जाती मैदान छोड़ कर भागने वाले ना घर के होते हैं ना घाट के इसलिए आप हिम्मत पनाए रखिए और जीतने के लिए लड़ते रहें जब तक आप जीत नहीं जाएं सिर्फ एक हार से आपकी किस्मत तै नहीं होती बलकि कई बार हारने के बाद भी किस्मत बदलती मतलब आपको जीत मिलती है इसलिए हर हार के बाद एक पूरे जोस के साथ आगे पढ़िए अगर आप में सुनने की कला है तो आप में बोलने की कला भी है क्योंकि जो ध्यान से सुनता है वही ध्यान से बोलता है अच्छा दिमाग और अच्छी कोशिस इंसान को कभी हारने नहीं देते इसलिए आप अपने दिमाग को जितना होस के उतना अच्छा करे और हर काम में अपना सौ परतिसत दे स्रीकिष्ण कहते हैं कि यदि आपका मन अंदर से मजबूत हो तो ये तैह आप ना कभी जुकेंगे और ना कभी तूटेंगे बस आगे और आगे बढ़ेंगे अगर आप किसी चीज के लिए दिल से दुआ करते हैं तो हजीज आपको तम मिलती है जब आप उसको संभालने के काविल हो जागे जैसे सफल था आप अंदर से जितना सांत होंगे आपके विचारों में उतनी ही गहराई होगी और आपका जीवन उतना ही अधिक सम्रिद्ध होगा इसलिए आप हमेशा अंदर से सांत लें और जीवन का आनंद लें सपनों को पूरा ना कर पाने के किसी और को दोसी नहीं ठहराना चाहिए क्योंकि जब सपने आपके तो उसे हासिन करने के लिए प्रयास भी आपको ही करना पड़ेगा जब आपका मन ये कहने लगे कि आप सब कुछ छोड़ दे तो आपको साप्धान हो जाना चाहिए क्योंकि आपका मन कमजोर होया इसलिए मजबूती बनाए रखिए और अपने काम पर पूरा ध्यान केंद्रित कीजिए स्रीकिष्ण कहते हैं आदमी एक लच्शों की मांग करने वाला प्रानी है उसकी जिंदगी का तवी अर्थ है जब वो अपने लच्शों के लिए प्रयास करता रहे उन्हें प्राप्त करता है एक नोजवान वैक्ती को आगे बढ़ने के लिए उसे हर संभब तरीके से अपना विकास करना चाहिए ऐसा कभी भी संदे नहीं करना चाहिए कि कोई उसके रास्ते में रुकावट हो सकता है जीवन में अपनी वर्तमान स्थिती के बारे में सिकायत करना बेकार है उसके बज़ाए इससे उपर उठने के लिए कुछ कीजी अमीर और गरीम में ये एक मातर अंतर है और वो अंतर ये है कि आप अपने समय का इस्तिमाल कैसे करते पैसे के लिए काम करके कोई भी कभी अमीर नहीं बन सकता पैसा आपके लिए काम करें ऐसा हुनर सीखना होगा सबसे बड़ी गर्व की बात कभी ना गिरने में नहीं है बलकि हरवार गिरकर उठनी में है एक समय की बात है एक द्यालू बेपारी सुबस पर पार्क में टैल रहा था अचानक उसकी नजर एक ऐसे आदमी पर पड़ी जो फटे हाल परिसान और निरास था उसे देखकर वो द्यालू बेपारी को द्या आगी वह उसके करीब गया और उससे उसकी परिसानी का कारण पूछा जी और यही नहीं मेरे सर पर भहुती जादा कर्श हो गया मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूँ सारे रास्ते बंद हो गया अब मेरा मर जाना ही अच्छा होगा उस देखकर बेपारी ने मानी मन सूचा तो मैं इस पार्क में तुम्हारा इंतजार करूँ जितने पैसे का मैंने तुम्हें चेक दिया है उतने पैसे का तुम मुझे चेक दो भी उस परिसान आदमी ने कहा मैं यह आपका उपकार कभी नहीं भूलूँगा मैं ठीक 6 महिने के बाद इसी दिन इसी तारीक इसी जवे पर चेक के साथ मिलूगा देलू बेपारी वर परिसान आदमी दोनों अपने अपनी मंजिल के और चल दी परिसान आदमी अब परिसान नहीं था वह खुस था क्योंकि उसके पास इतने पैसों का चेक था जिससे वह अपनी सारी परिसान ही दूर कर सकता है अब चेक बजाने की बारी आई तो परिसान आदमी ने खुद को समझाना अस्षरू कि मैं इस चेक को नहीं बजाओंगा मैं इसे सुरक्षित तरीके से अलमारी में रख देता हूँ और एक बार फिर मैं पूरे जोस के साथ बरबाद हुए बिजनस को खड़ा करने का प्रयास करता हूँ अगर नहीं हो पाया तो चेक अलमारी में ही रहे इसे बजा कर मैं अपना सारा कर्ज उतार दूगा उस परिसान आदमी ने चेक को अलमारी में रख तर एक बार फिर पूरे जोस के साथ अपने बरबाद हुए बिजनस को खड़ा करने में लग गए वह दिन रात कड़ी मेहनत करने के बाद अपने बिजनस को दीरे दीरे आगे बढ़ानी लगा लगवक तीनी मैने बीते होंगे कि उसका बरबाद होच का बिजनस सब फिर से दौरने लगा उसने बिजनस की कमाई से अपना सारा कर्ज चुकता कर दिया वह अब अमीर हो चुका था उसके पास किसी चीज की कमी नहीं थी उसे अलमारी में रखे चेक को भजानी की जौरत ही नहीं पड़ी जब चेक लोटाने का समय आया तो वह द्यालू वेपारी को चेक लोटाने निकल पड़ा जो उसका पार्क में इंतजार को उस द्यालू वेपारी ने उस परिसान आदमी को सूट बुड में देखकर पहचान नहीं पाए जब वह परिसान आदमी उस द्यालू वेपारी के पास आया तो उसे अच्छे से पहचान लिया परिसान आदमी अब अमीर हो चुका था उसने उस देयलू बेपारी को चेक लोटाते हुए का मुझे इसकी जुरत नहीं पड़ी तब देयलू बेपारी ने का वैसे ये चेक किसी काम का नहीं है ये एक नकली चेक है मैंने इसे तुम्हें सिर्फ दो पल की और जिन्दगी मिल जाए इसलिए दिया था जब ये बाद उस परिसान आदमी ने सुना जो अब अमीर हो चुका था तो उसके पैरों तले जमिन की सब्गे कोई सोच कर है रहान था कि अगर वो खुद पर विस्वास करके पूरे जोस के साथ प्रयास ना किया होता तो उसका क्या होता सोचो खुद पर विस्वास और लगतार प्रयास से ब्रवाद हुई जीवन को भी एक बार फिर से सफल बनाया जा सकता है दोस्तों इस वीडियो में बसीता है मिलते हैं अगले वीडियो में अपना ख्यारा कियेगा जैय स्रीकिष्णा